नमस्कार दोस्तों, मैं हूं यूपी Rajdhani News से केशव गौतम। मैं आपको ले चल रहा हूं जनपद उन्नाव के ग्राम नौहाई खुर्द विकास खंड मियागंज, जो कि एक बहुत ही संवेदनशील इलाका आप कह सकते हैं। उस क्षेत्र में अभी भी गाँवों में जाने के लिए ना तो ठीक तरीके से रास्ते हैं और ना तो किसी प्रकार का समुचित विकास आपको देखने को मिलता है। साथियों, वहाँ पर एक प्राथमिक विद्यालय है जो कि आज भी वहाँ आने जाने के लिए किसी भी प्रकार का ठीक ठाक रास्ता नहीं है। और आप देख रहे हैं किस तरीके के बदहाल रास्ते से नौनिहाल गुजर कर विद्यालय तक जाते हैं। दोस्तों, आज सत्तर साल बीतने के, पचहत्तर साल बीतने के बाद भी देश की आज़ादी के ये आलम हैं कि उन्नाव जनपद में दोस्तों इस प्रकार की व्यवस्था आपके सामने दिख रही, खुद ही सोच सकते हैं। वहाँ के आकाश रावत ने बताया कि उन्होंने स्कूल के जाने का रास्ता ठीक कराने के लिए मुख्यमंत्री जी के जनता दरबार में भी मुलाकात की और वहाँ से ज़िले पे एप्लीकेशनें आई। हर जगहों पे यही रिपोर्ट मिली कि जब बजट आएगा तो इस विद्यालय का रास्ता दुरुस्त कर दिया जाएगा, आरसीसी या खड़ंजा लगा दिया जाएगा। यही नहीं, नहर को फांद करके बच्चे विद्यालय जाते थे। खैर, पर इस आकाश के प्रयास से वहाँ पर पुलिया का निर्माण तो हो गया, लेकिन आने जाने के लिए बच्चों का रास्ता आज भी नहीं है। इन्होंने अब भी बराबर जिला प्रशासन को लिखा पढ़ी कर रखा है कि 2019 से अब तक किसी भी प्रकार की कोई ऐसी सुविधा नहीं दी गई है। भले आरसीसी न सही, लेकिन कम से कम खड़ंजा ही लग जाता तो विद्यालय तक आने जाने के लिए छोटे बच्चों को और आम नागरिकों के लिए सुविधाजनक हो जाता है। अब देखना यह है कि आकाश रावत के इस प्रयास में क्या रंग आता है। जिला प्रशासन वहाँ की स्थिति को देखते हुए इस रास्ते को बनवाने का काम करती है या बेचारे नौनिहाल इसी तंगहाल गलियों में, ऊबड़ खाबड़ रास्तों में और बरसात में कीचड़ में विद्यालय तक पहुँचने का काम करते रहेंगे। ये हमारे उन्नाव जनपद जो कि उत्तर प्रदेश में आता है, ये स्थिति है। देखना है आगे क्या होता है।